हेलो दोस्तों you are welcome to my channel तो कैसे हो आप लोग उमीद करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ इवर यूथ नेचुरल्स का जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में यह स्क्रब है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वालनट यहांने कि दूप में थोड़ी जल जाती है यांडर्स तो आप को आपका धीस डाऄ कर लेना चाहिए हूट करने सफिंस के ग्रोंद सोते हैं वो खतंम के आखिस की ट्रॉ लगती यह जाती है तो इसकी प्राइव था रूपी रूपीस का है और आपको पहली बाइट राइग करना तो आप इसमें छोटा पैक आता है पाउच भी आता है 11 रूपीस का ग्यारा रूपय का ता वह भी लेके पहले कर सकते हैं और अगर इसकी बात करकि और यह क्रीमी फॉर्म में होता है बहुत ज्बजे जैसा है स्क्रब कैसे करना है वह भी लिक्रaison पैट क्या करना है लेकिन पुर्म आपको पहले अपना फेस कीला कर लेना है उसके बाद फेस पर यहां पर आपको निकाल कर अपने पर अच्छी तरह से जहां पर भी आपकी डेट। रचेश से उर्गेड पड़ गइंगाmm या फिर टैननिग काली पड़ गई हो घृत एंब्स जहां पर अच्छीए मसाज करना है दो-सर्विब को अपने को मसाज्ज ना है उसके बाद आपको साफ पानी से अपने लेना है उसके बाद आप अच्छे से फेस को पोच लें तो आप देखेंगे कि आपका चहरा पहले से काफी निखर गया है काफी ग्लो आ जाएगा जो भी टैनिंग अगरा रहती है इससे तोड़ी खतम हो जाती है आप इसके बेस्ट रिजल्ट के लिए हफते में दो से तीन बार इसे यूज कर सक सकते हैं और मैं इसके आपको अगर क्वाइंटीटी बता दू तो यह 35 रुपीज में तो आप देख सकते हैं यह 25 ग्राम का है इसकी अमार्पी 35 रुपीज है तो आई होप दोस्तों आप लोगों को यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आप लोगों को ऐसे ही रिवि दो अभर सकते हैं कि दौर यह 25 रुपी構 आप दो अलड़ सपष्यां का ढई हैं हैं गशोघह 20 रुपी構